अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Abdullah Afridi from Tactical two point O और हाजिर हूँ एक और वीडियो के साथ। आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे एम पी फाइव तीस बोर राइफल जो एम फोर शेप में है। ये बड़ा मॉडल है और ये छोटा मॉडल है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको इसकी कंप्लीट डिटेल बताऊंगा और साथ साथ इस पर कुछ टेस्ट फायर करेंगे, देखेंगे कि क्या इस राइफल्स को आप अपने सेल्फ डिफेंस के लिए रख सकते हैं या नहीं। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आने वाले जितनी भी वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इन दोनों गन्स को चेक कर लेते हैं, देखते हैं कि इनमें कोई बुलेट तो नहीं है। आप भी जब भी कोई पिस्टल या कोई राइफल उठाए तो ज़रूर चेक किया करें। सबसे पहले इससे मैगजीन निकाला करें, मैगजीन में देखा करें कि इसमें कोई बुलेट तो नहीं है। फिर इसकी चेम्बर को पीछे कर दिया करें और नाली में एक नज़र डाल दिया करें। फिर सेट पे करके ट्रिगर दबाए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। खुदा ना करे कि इसमें कोई बुलेट हो और आप उठाएं और आपको या आपके पास जो इर्द गिर्द लोग बैठे हैं उनको कुछ नुकसान पहुँचे, तो उससे बेहतर है कि आप एक बार इसको चेक कर लें। ठीक है, ये हो गया। दी एम पी फाइव तीस बोर राइफल, इनको ज़्यादातर लोग तीस बोर पिस्टल भी कहते हैं, लेकिन ये तीस बोर पिस्टल नहीं है। इसमें तीस बोर की बुलेट्स ज़रूर इस्तेमाल होती है, लेकिन इसकी जो लुक है, जो डिज़ाइन है, जो लेंथ है वो राइफल है, तो इसको तीस बोर पिस्टल ना कहा करें। सबसे पहले अगर इसकी डिज़ाइन के ऊपर बात करें तो इसकी जो ओवरऑल डिज़ाइन है और लुक है वो नब्बे परसेंट एम फोर की तरह है, लेकिन इसकी जो मैकेनिज्म है वो थोड़ी सी चेंज है। इसमें एक तो बुलेट तीस बोर की यूज़ होती है और दूसरा इसकी जो आ, ये ऑटो और सेफ और ब्रश बटन है वो ए के फोर्टी सेवन की तरह आपको मिलता है। तो नीचे पे ये सेमी ऑटो में होता है, ऑटो सेंटर में ये ऑटो में होता है, ऊपर आप इसको सेफ एक्शन में एग्जैक्टली ए के फोर्टी सेवन की तरह ये इसकी फंक्शन है। इसकी जो ऊपर ब्लोट है वो एम फोर की तरह ही है, ठीक है।
वो एम फोर की तरह है और बाकी जो लुक है वो भी नाइन्टी परसेंट एम फोर की तरह है। Exactly same adjustable butt stock है इसमें। ऊपर हैंड ग्रिप और आगे की हैंड ग्रिप जो है वो एग्जैक्टली एम फोर की तरह ही है। तो लुक से ये बिल्कुल एम फोर की तरह ही लगता है, लेकिन इसमें बुलेट जो है वो सिर्फ तीस बोर की यूज़ होती है। आ, ये दूसरा मॉडल जो है इसकी एक सारी स्पेसिफिकेशन जो है वो बिल्कुल ए के फोर्टी सेवन की तरह है। इसमें जो लोड है वो आपको साइड पे मिल जाता है, कोई सेफ्टी लीवर जो है वो आपको ए के फोर्टी सेवन वाला मिल जाता है, लेकिन लुक से ये आपको एम फोर की तरह ही लगेगा। ये छोटा साइज है और ये बड़ा साइज है। इसकी मटेरियल के ऊपर बात करें तो इसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें वो पॉलीमर की लगी हुई है और कुछ चीज़ें जो है वो स्टील की लगी हुई है। अभी ये बस स्टॉक हो गया, हैंड ग्रिप हो गया, ऊपर हैंड ग्रिप ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, ये पॉलीमर से बनी हुई है। इसकी जो बॉडी है और बैरल है और छोटे बड़े पार्ट्स है वो दस पैंतालीस से बने हुए हैं। एग्जैक्टली सेम ये मटेरियल भी दस पैंतालीस से बना हुआ है। हैंड ग्रिप और बट स्टॉक और आगे वाले हैंड ग्रिप आपको पॉलीमर के मिलते हैं और जो बॉडी है और छोटे बड़े पार्ट्स वो आपको दस पैंतालीस के मिलते हैं। बैरल भी इसमें दस पैंतालीस की लगी हुई है। एज पर दी कारीगर सिंह के बड़ी राइफल में यानी तीस बोर के राइफल में दस पैंतालीस मटेरियल की जो बैरल है वो ज़्यादा कामयाब होती है इकतालीस चालीस मटेरियल से। और इस राइफल्स में ज़्यादातर दस पैंतालीस की मटेरियल ही यूज़ होती है। तो जो दोस्त आपको कहते हैं कि इसमें इकतालीस चालीस का बैरल लगा हुआ है तो वो झूठ बोलते हैं। आ, बाकी ये सेल्फ डिफेंस के लिए अगर आप इसको आ, होम डिफेंस के लिए रखना चाहते हैं तो आप इजीली इसको तीस बोर के लाइसेंस पे चढ़ा सकते हैं। और अभी हम इस पर कुछ टेस्ट फायर करेंगे, देखेंगे कि क्या ये आपकी सेल्फ डिफेंस को पूरा करती है या नहीं करती। तो चलिए इस पर कुछ टेस्ट फायर करते हैं।
रबड़ टू आवेगा ऑटो।
तीस bore rifle की टेस्टिंग परफॉर्मेंस आपने देख लिया, ज़रूर आपको इसकी टेस्टिंग परफॉर्मेंस पसंद भी आया होगा। ये बिल्कुल रिलायबल है। अगर आप इसको अपनी सेल्फ डिफेंस, होम डिफेंस या अपने गार्ड को देना चाहते हैं तो बेशक आप इसको रख सकते हैं। सेल्फ डिफेंस के लिए मैं बिल्कुल रिकमेंड करूंगा आपके लिए। हाँ, इसमें जो बुलेट्स इस्तेमाल होती है वो स्पेसिफिकली एक टाइगर के नाम से बुलेट्स है, वो ज़्यादातर इन राइफल पे कामयाब है, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि टाइगर ही आप इस पे यूज़ किया करें। बाकी ये बिल्कुल गारंटेड राइफल है। अगर आपने ये हमारी फैक्ट्री से परचेज़ करनी है तो हमारी फैक्ट्री से ही आपको मिलेगा। ये दोनों बिल्कुल अट्ठाईस हज़ार सेम प्राइस है दोनों की। इसके साथ हम आपको एक कंप्लीट पैकेज भी प्रोवाइड करते हैं, आ, एक छोटा सा बैग प्रोवाइड करते हैं फोम वाला, जिस पे आप इसको इजीली रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। दो मैगजीन प्रोवाइड करेंगे, इसमें बीस गोलियां आती है और इसकी मैगजीन में तीस गोलियां आती है। साथ पचास बुलेट्स प्रोवाइड करेंगे और सफाई का सामान प्रोवाइड करेंगे। तो अगर आपने हमारे साथ कांटेक्ट करना है, हमारे इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और व्हाट्सएप नंबर नीचे गिवन है, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आपके साथ राब्ता करें। तो that's it, ये थी हमारी आज की वीडियो। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। शुक्रिया, इंशाल्लाह मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।